C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है। कक्षा छः के लिए Urdu की पाठ्य पुस्तक Apni Zaban भाग एक।
Audiobook Apni Zaban छठी जमात के लिए।
आइए सुनते हैं Apni Zaban भाग एक का दसवां सबक।
सबक नंबर दस, Pahle Kaam Baad Araam. नज़्म निगार तिलोक चंद महरूम। सफ़ा नंबर पचपन।
काम के वक्त जो Araam किया करते हैं, आखिरकार वो नाकाम रहा करते हैं। सख्त नादान हैं वो लोग, बुरा करते हैं। हम तो दानाओं से ये कौल सुना करते हैं। पहले तुम काम करो, बाद में Araam करो। लुत्फ Araam में मिलता है बहुत काम के बाद। काम करने में मज़ा आता है Araam के बाद। दिन को जो सोया तो क्या सोएगा वो शाम के बाद। दौरे राहत का मज़ा तल्ख ये अय्याम के बाद। पहले तुम काम करो, बाद में Araam करो।
सफ़ा नंबर छप्पन।
जिसको Araam से हर वक्त सरोकार रहे, फिक्र Araam में जो काम से बेजार रहे, क्या ताज्जुब है कि वो मुफलिसो नादार रहे, काहिलो खस्ताओ दरमांदाओ लाचार रहे। पहले तुम काम करो, बाद में Araam करो। छोड़ते काम अधूरा नहीं हिम्मत वाले, काम पूरा नहीं करते कभी राहत वाले। बाजी ले जाते हैं जो लोग हैं मेहनत वाले, हार जाते हैं सदा सुस्ती ओ गफलत वाले। पहले तुम काम करो, बाद में Araam करो।
मानी याद कीजिए।
नादान,
ना समझ, कम अक्ल।
दाना,
समझदार, अक्लमंद।
आखिरकार,
नतीजे के तौर पर, बिलाखिर।
कौल,
बात, बयान।
दौरे राहत,
Araam का दौर, आसाइश का ज़माना।
लुत्फ, तल्खिए अय्याम,
मज़ा। कड़वाहट के दिन, तकलीफ़ के दिन।
सरोकार,
वास्ता, ताल्लुक़।
फिक्र Araam,
Araam की फ़िक्र।
बेजार,
उकताया हुआ।
ताज्जुब,
हैरत।
मुफलिस,
गरीब, फ़कीर, नादार।
काहिल,
सुस्त, कामचोर।
खस्ता,
ख़राब, बदहाल, तंगदस्त, थका मांदा।
दरमांदा,
नाचार, आजिज़।
लाचार,
मजबूर, बेबस।
अधूरा,
नामुकम्मल।
बाजी ले जाना मुहावरा,
जीत जाना, फतेह पाना।
गफलत।
लापरवाही, बेखबरी।
सोचिए और बताइए।
एक, वक्त पर काम ना करने का क्या नतीजा होता है?
दो, कामयाबी हासिल करने के लिए किस कौल पर अमल करना चाहिए?
तीन, Araam में लुत्फ कब हासिल होता है?
चार, शायर ने सिर्फ़ Araam करने वालों के लिए कौन कौन से अल्फाज इस्तेमाल किए हैं?
पाँच, इस नज्म में मेहनत से काम करने वालों की क्या-क्या खूबियाँ बयान की गई हैं?
छः, सुस्ती और गफलत से काम करने वालों का क्या अंजाम होता है?
सात, Pahle Kaam Baad Araam की तकरार से शायर का क्या मतलब है? सफ़ा नंबर अट्ठावन।
मिसरे मुकम्मल कीजिए।
एक, हम तो दानाओं से ये खाली जगह सुना करते हैं।
दो, दिन को जो सोया तो क्या सोएगा वो खाली जगह के बाद।
तीन, क्या खाली जगह है कि वो मुफलिस व नादार है।
चार, बाजी ले जाते हैं जो लोग हैं खाली जगह वाले। यहाँ दिए हुए लफ्जों को जुमलों में इस्तेमाल कीजिए।
बेजार होना,
बाजी ले जाना,
हार जाना,
नादान।
गफलत।
इन मिसरों को सही करके लिखिए।
छोड़ते काम अधूरा नहीं राहत वाले, काम पूरा नहीं करते कभी हिम्मत वाले। बाजी ले जाते हैं जो लोग हैं गफलत वाले, हार जाते हैं सदा सुस्ती ओ मेहनत वाले।
याद कीजिए।
अपनी पसंद के दो बंद याद कीजिए।
गौर करने की बात।
दिन और रात के 24 घंटों में हर काम का वक्त मुकर्रर है। सूरज, चांद, सितारे मुकर्ररा वक्त पर अपने काम अंजाम देते हैं, इसलिए सारी कायनात का निज़ाम अच्छी तरह चल रहा है। इसी तरह ज़िंदगी में कामयाबी और कामरानी हासिल करने के लिए वक्त का सही इस्तेमाल करना चाहिए। काम के वक्त पूरी तवज्जो से काम और Araam के वक्त Araam, यही ज़िंदगी की कामयाबियों और खुशियों का सुनहरी उसूल है।
इसी के साथ Apni Zaban भाग एक का दसवां सबक यहाँ ख़त्म हुआ। इसके बाद सबक ग्यारह आता है। प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.